Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Prime Minister and Council of Ministers. इस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो अगर आप देखेंगे तो Executive बॉडी में, Executive बॉडी में हमने प्रेसिडेंट के बारे में जाना समझा, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में जाना समझा। तो उस तरह से अगर आप सीक्वेंस में और आगे देखोगे, समझोगे, तो आपको समझ में आएगा कि प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, उसके बाद में कौन आते हैं, Prime Minister, और Prime Minister के बाद में Council of Minister. तो ये भी Executive बॉडी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं या फिर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। ये दोनों शब्द को ध्यान रखना, अभी आगे हम कुछ कंफ्यूजन क्लियर करेंगे, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, आपने देखा होगा, सुना होगा, जो पी से पॉलिटिक्स होती है वही पॉलिटिक्स पी से Prime Minister के आजू बाजू रिवॉल्व करती है। ये फील किया है आपने न्यूज़पेपर में, न्यूज में आपने देखा होगा कि पूरी कंट्री की पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं Prime Minister की इंस्टीट्यूशन जो है, ठीक है, Prime Minister के ऑफिस के आजू बाजू रिवॉल्व करती है। ऐसा लगता है कि Prime Minister ही पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स ही Prime Minister है, लगता है ऐसा, ठीक है। सवाल यही आता है वाई इज दिस सो, ठीक है, ऐसा क्यों होता है। तो देखो सिंपल सी चीज क्या है, इसी इस, इस चीज को अगर समझना है तो आपको कहां जाना पड़ेगा, जो हमने पहले वीडियो लेक्चर्स देखे हैं। मैंने आपको बताया पार्लियामेंट्री Executive सिस्टम है हमारे यहां। अब ये जो पार्लियामेंट्री Executive सिस्टम है तो इसमें मेजर पावर किसके पास कंसंट्रेटेड होती है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के पास। तो कॉन्स्टिट्यूशनली अगर आप देखोगे तो प्रेसिडेंट आपकी कंट्री के क्या है, हेड ऑफ द स्टेट है, सबसे ऊपर प्रेसिडेंट आते हैं। लेकिन, लेकिन क्या हो रहा है, लेकिन आप देखोगे तो क्योंकि रिप्रेजेंटेटिव्स के पास रियल पावर होती है, तो वो रियल पावर किसके पास है, Prime Minister के पास में, क्योंकि जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और रिप्रेजेंटेटिव्स के जो हेड होते हैं वही Prime Minister बनते हैं, ठीक। यहां पे आपको देखो क्या करना है, मैं बताता हूं एक चीज। ये आपकी गाड़ी यहां से चालू होगी, इस तरह से जाएगी, ठीक है, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक है। तो ये क्या करा, एक ड्राइंग बनाई है जो, इसे आपको रिलेट करना है, किस चीज से रिलेट करना है, पूरी की पूरी कहानी बन जाएगी आपकी, ठीक है। ये थ्रेड हो गई आपकी। देखो क्या होता है, प्रेसिडेंट जो होते हैं तो ही और she acts on the advice of Council of Minister, कोई डाउट यहां तक, ठीक है। Council of Minister जो एडवाइस देंगे, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 74 पढ़ा था हमने, तो आर्टिकल 74 क्या बोलता है कि Council of Minister ने जो एडवाइस दी प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट को वो एडवाइस मानना पड़ेगी, ठीक है। ही और she is bound to follow those advice, ठीक है। तो अब उस सेंस में क्या हो रहा है कि आप देखोगे Council of Minister जो रहते हैं वो जो एडवाइस देंगे प्रेसिडेंट को मानना पड़ेगा, और Council of Minister का हेड कौन होता है पता है, तो Council of Ministers are headed by Prime Minister. तो इस सेंस में असली राजा कौन, असली असली राजा जो है वो Prime Minister बन जाते हैं, ठीक है। तो ये कहानी यहां तक समझ में आ गई है कि Prime Minister के पास में मेजर पावर है, क्योंकि Prime Minister Council of Minister को हेड कर रहे हैं और Council of Minister headed by Prime Minister article 74 के हिसाब से जो भी एडवाइस देंगे, एड देंगे, ठीक है, president shall follow that advice और एड ठीक? तो ये उस तरह से कहानी यहाँ तक समझ में आ गई आपको। अब क्या है तो हम कह सकते हैं therefore prime minister become the most important functionary of the government is that clear अब ये जो हमने बात समझी है तो उससे हमें क्लियर हो गया कि Prime Minister बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन बन जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शनरी बन जाते हैं किसके? गवर्नमेंट के। ठीक है? Prime minister has the support of majority in Lok Sabha. Prime minister की पोजीशन इतनी पावरफुल क्यों है पता है? क्योंकि Prime Minister को सपोर्ट है किसका? मेजोरिटी का। मेजोरिटी का कहां पर? लोकसभा में। लोकसभा क्या है सर? तो देखो अभी मैं आपको सुपरफिशियली बताते चलता हूं। नेक्स्ट chapter जो आपका आएगा लेजिस्लेचर, तो उस chapter में आप सारी चीजों को समझोगे, इन डिटेल समझ लोगे वहां पे, तो वो और आसान हो जाएगा आपके लिए। तो अभी आप इतना समझ लो कि लोकसभा क्या चीज है। तो हमारे द्वारा जो रिप्रेजेंटेटिव्स को हम चूज करते हैं, जो 543 एमपी जो रहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिन्हें हम वोट देके चूज करते हैं अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से, वो सारे लोग लोकसभा में जाते हैं, ठीक है, हाउस ऑफ पीपल में जाते हैं, और उन्हीं के जो लीडर रहते हैं, ठीक है, वो Prime Minister कहलाते हैं। तो इस सेंस में हम क्या लिखते हैं, prime minister has the support of majority in Lok Sabha. तो लोकसभा में जो मेजोरिटी रहेंगे, ठीक है, मतलब मेजोरिटी इन द सेंस क्या है कि अब बीजेपी के एमपी 272 से अगर ज्यादा होंगे तो बीजेपी की गवर्नमेंट बनेगी। तो इस सेंस में, इस सेंस में हम क्या लिख सकते हैं कि बीजेपी की मेजोरिटी है, ठीक है, मतलब लोकसभा में, तो जो उनके लीडर रहेंगे वो ही Prime Minister बनेंगे, ठीक है। तो उससे पावर निकल के आती है, क्योंकि सपोर्ट है Prime Minister को किसका, मेजोरिटी का लोकसभा में, इसी कारण से Prime Minister के पास पावर होती है, ठीक है। The power depends on the majority only, और जब तक मेजोरिटी है तब तक पावर है, सिंपल सी चीज। अगर मान लो मेरे पास में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही नहीं है 272, तो मैं Prime Minister कैसे बन पाऊंगा, ठीक है। तो उस सेंस में जब तक मेजोरिटी है तब तक पावर है, ठीक है, और ये पावर है क्योंकि मेजोरिटी है, ऐसे समझ लो वाइसा वर्सा, क्लियर है। The moment the support of majority is lost, the prime minister loses the office, ठीक है। ये बहुत अच्छी चीज है जो मैंने बताया ना कि जब तक मेजोरिटी है तब तक पावर है, और जिस दिन ये मेजोरिटी खत्म हो गई, मान लो आपने देखा होगा बहुत सारी सरकारें गिर जाती हैं, सरकारें गिर जाती हैं इन द सेंस आपने अलग अलग स्टेट्स में देखा होगा, स्टेट्स में वही केस चीफ मिनिस्टर के साथ रहता है। सेंट्रल लेवल पे अगर आप जैसे देखोगे, ठीक है, तो सेंट्रल लेवल पे अगर आप देखोगे तो आ, क्या होता है कि एक टाइम पीरियड रहा था आ, मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट के बाद में, ठीक है, मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट के बाद में अगर आप देखोगे चौधरी चरण सिंह जब Prime Minister बने थे तो उस समय पे यही हुआ कि सपोर्ट हटा मेजोरिटी का तो गवर्नमेंट गिर जाती है, ठीक है, तो वो कहानी रहती है, क्लियर है। अब देखो क्या होता है, change in power and position after 1989। ये 1989 वाली कहानी क्या है वो मैं आपको बताता हूं कि 1989 के पहले तक क्या रहता था कि सिंगल पार्टी डोमिनेंस था, कांग्रेस पार्टी जो थी तो उसका डोमिनेंस था, ठीक है, रुतबा था से देखा जाए तो हमेशा मेजोरिटी लेके आती थी। 1989 के बाद क्या हुआ, 1989 के बाद अगर आप ध्यान दोगे तो हमने आगे की क्लासेस में पढ़ा, मैंने आपको बताया कि इस एरा को कोलिजन एरा कहा जाता है, कोई भी मेजोरिटी नहीं ले पा रहा था, ठीक है। तो अब कोई भी मेजोरिटी नहीं ले पा रहा था तो जैसे पीवी नरसिम्हा राव की अब गवर्नमेंट देख लो, ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव के बाद में अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे जो बनी थी, और उसके भी पहले चले जाए तो चंद्रशेखर के टाइम पे जो गवर्नमेंट बनी थी, ठीक है।
तो वीपी सिंह के टाइम पे जो गवर्नमेंट बनी थी, तो ये सारी गवर्नमेंट जो बन रही थी 1989 के बाद में, ये सारी गवर्नमेंट कैसी बनती थी? ये कोलिजन गवर्नमेंट बनती थी, ठीक है। कोलिजन मतलब क्या होता है कि मेरे पास 272 सीट्स नहीं है, मेजोरिटी नहीं है, तो मैं दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिलके, एक पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं है तो दूसरी पॉलिटिकल के साथ, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिलकर गवर्नमेंट बनाऊंगा, ठीक। तो उसके चलते क्या होता है, a leader who is acceptable to the acceptable to the most partners of the coalition becomes the prime minister, ठीक है। तो अब क्या होगा कि जितने भी अलग-अलग कोलिजन पार्टनर्स एक साथ आ रहे हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ आ रही है, और उन सब में जिसे उनने पसंद कर लिया वो Prime Minister बनता था। इस केस में क्या है, Prime Minister तय है कि एक पॉलिटिकल पार्टी, जैसे आज के कंटेक्स्ट में आप देखोगे ना, ये कब तक चला पता है? 2014 तक। तो 1998 से 2014 तक ये कोलिजन वाला एरा एक तरह से चला। एनडीए की गवर्नमेंट मतलब यूपीए की गवर्नमेंट जब थी 2004 से 2014 तक, ये जो 10 साल का टाइम पीरियड रहा, तो वहां पे भी ऐसी क्या मिलीजुली सरकार चलाया करते थे। लेकिन अब 2014 से जब क्या हुआ कि एनडीए लेड मतलब बीजेपी लेड एनडीए गवर्नमेंट जो है तो वो मेजोरिटी में आने लगी, तो मेजोरिटी में आने लगी तो उन्हें कोलिजन की जरूरत ही नहीं पड़ती है, ठीक। तो आपको यहां पे Prime Minister और Council of Minister के ऑफिस को समझना है। अब यहां पे अगर एक बार फिर से वो थ्रेड में हम रिकॉल करते हैं तो Prime Minister की पोजीशन बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि प्रेसिडेंट जो है Council of Minister की एडवाइस पे काम करता है और Council of Minister को हेड कौन करता है? Prime Minister. Prime Minister जो है तो Prime Minister को किसका सपोर्ट होता है? मेजोरिटी का सपोर्ट होता है लोकसभा में, और इसी कारण से Prime Minister की पावर है। जिस दिन ये मेजोरिटी का सपोर्ट नीचे चला जाएगा, पावर गिर जाएगी, ठीक है। ये चीज कब और ज्यादा इंफ्लुएंस हो जाती है? जब कोलिजन गवर्नमेंट होती है। तो कोलिजन गवर्नमेंट में Prime Minister को बहुत सारे अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस, मतलब अलग-अलग जो कोलिजन पार्टनर्स हैं उनकी सुन के चलना पड़ती है, और ये जो अलग-अलग कोलिजन पार्टनर्स रहते हैं उनमें जो पॉपुलर लीडर रहता है वही Prime Minister बनता है फिर, ठीक है। तो ये पूरी कहानी हुई है। अब अगर Council of Minister को समझे, यहाँ पे Council of Minister क्या है सर? तो Council of Minister भी सिंपल सी चीजें देखो, मैं Prime Minister बन गया तो अब मैं अकेले तो देश चला नहीं सकता हूं। कितने सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं कि कहीं किसी को एजुकेशन डिपार्टमेंट संभालना है, कहीं किसी को अगर देखा जाए तो होम मिनिस्ट्री, किसी को डिफेंस, तो इस तरह से किसी को फाइनेंस मिनिस्ट्री संभालना है। तो अलग-अलग क्या होता है डिपार्टमेंट अलग-अलग आप देखोगे तो यूनिट्स हो गए। अब उस सेंस में क्या होता है कि मुझे मदद के लिए लोगों की जरूरत रहेगी। मैं कौन हूं? ठीक है, आप बोलोगे दिगराज सर हो, वो तो हूं, ठीक है, मैं Prime Minister हूं दो मिनट के लिए। तो अब क्या हो रहा है कि यहां पर आपको अलग-अलग लोगों को बना, अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज देना पड़ेगी। तो इस कारण से Prime Minister क्या करते हैं, Council of Ministers को अपॉइंट करते हैं, इलेक्ट करते हैं, ऐसा कह लो। अपॉइंटमेंट लेटर फॉर्मली कौन देगा? प्रेसिडेंट देंगे। तो Prime Minister जो होते हैं, तो Prime Minister decides and allocates, ठीक है, allocates is the right word, allocates ranks and portfolios to ministers. तो इसीलिए क्या कहा जाता है कि अगर मैं Prime Minister बनूंगा तो मेरे दोस्त को मैं क्या कर दूंगा, एक कोई ना कोई मिनिस्ट्री तो दे ही दूंगा, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है कि Prime Minister अलोकेट करते हैं अलग-अलग रैंक और पोर्टफोलियो अलग-अलग मिनिस्टर्स को, और वो जो मिनिस्टर्स एक साथ आते हैं वो Council of Ministers बनाते हैं। अभी आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ के आओ कि Council of Minister में कुछ मिनिस्टर कैबिनेट मिनिस्टर कहलाते हैं, जो एकदम खास पोर्टफोलियोज होल्ड करके रखे हुए हैं, ठीक है। कुछ होते हैं मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट, ठीक है, और फिर उनके डेप्यूटी मिनिस्टर्स होते हैं जो असिस्ट करने के लिए होते हैं। तो ये इनर रिंग हो गई समझ लो, ठीक है, ये इनर रिंग से और एक आउटर रिंग हो गई मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स की, ठीक है, और डेप्यूटी मिनिस्टर्स की आउटर मोस्ट रिंग हो गई है। तो इस तरह से क्या है, ये अलग-अलग रैंक के मिनिस्टर्स होते हैं, सभी मिलके Council of Minister बनना, अ, कहलाते हैं। ये क्लियर हुआ आपको? तो Council of Minister कौन अलोकेट करता है रैंक और पोर्टफोलियो? Prime Minister. और फॉर्मली अपॉइंटमेंट लेटर कौन देता है? प्रेसिडेंट। ये हमने प्रेसिडेंट के टाइम पे ही पढ़ लिया था, ठीक है। ये पूरी कहानी होती है। अब अगर आप जैसे देखोगे ना, तो यहां Executive और लेजिस्लेचर, ये वाली कहानी समझना, रिलेट करना क्या कि जो Prime Minister है और जो Council of Minister है वो Executive का पार्ट होते हैं, ठीक है। हम उन्हें Executive में पढ़ रहे हैं ना, क्यों? क्योंकि वो लॉज को एग्जीक्यूट करवाते हैं, मैनेज करते हैं, सारी चीजें करते हैं, वो Executive का पार्ट है। लेकिन वो लेजिस्लेटिव का भी पार्ट होते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली का पार्ट होते हैं, लेजिस्लेचर का पार्ट होते हैं। अब बोलोगे सर कंफ्यूज हो गए हम यहाँ पे, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखो सिंप्लीफाई कैसे करेंगे हम, समझना अच्छे से। क्या होता है कि ये पार्लियामेंट है आपकी, ठीक है। अब पार्लियामेंट में कौन आएंगे? अलग-अलग इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे। 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है आपकी, तो वहां से इलेक्ट होके लोग आए, आने दो उन्हें, welcome, ठीक है। अब ये सारे लोग आ गए, ये सारे लोग आ गए तो अब आपको Prime Minister भी इन्हीं 543 में से किसी को बनाना है, ठीक है। आपके जो Council of Minister के लोग रहेंगे वो भी इन्हीं में से चुने हुए लोगों में से रहेंगे। सिर्फ ऐसा नहीं कि यहीं तक सीमित है, राज्यसभा के भी रहते हैं, राज्यसभा में से भी आप बना सकते हो, ठीक है। जैसे मनमोहन सिंह क्या थे, राज्यसभा से Prime Minister थे, ठीक है। तो उस तरह से आप जैसे आप देखोगे एस जयशंकर कौन है ये, ठीक है, आप बताएंगे मुझे। तो अभी ये प्रेजेंट में किस मिनिस्ट्री को संभालते हैं, ये आपका होमवर्क हो गया, ये कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे। तो अब जैसे ये मिनिस्टर है, ठीक है, अब ये मिनिस्टर है लेकिन ये चुनाव नहीं लड़े हैं, समझ रहे हो इस चीज को। तो जरूरी नहीं कि हमेशा जो इंसान चुन के आया है वही मिनिस्टर बने, ठीक। ये डिबेट मैं आपको अभी समझाऊंगा आगे, ठीक है, लेकिन उसके पहले ये समझ लो। तो जो Executive होते हैं वो लेजिस्लेटिव का पार्ट ऐसे होते हैं कि अधिकतर जिन लोगों को चुन के लाया जाता है उन्हीं में से क्या किया जाता है, कुछ लोगों को Executive बना दिया जाता है। तो इस सेंस में Executive और लेजिस्लेटिव जो है तो ये तो आपस में कनेक्टेड रहते हैं, ठीक। अब जो मैं आपको एक और बात बता रहा हूं वो क्या है कि जैसे जरूरी नहीं कि आपको हमेशा इलेक्ट होके ही आना पड़ेगा तभी मिनिस्टर बन पाओगे आप। तो ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, जैसे अभी रिसेंट एग्जांपल मैंने आपको ये बताया कि एस जयशंकर जो है, जो हमारे मिनिस्टर हैं, कौन से मिनिस्टर हैं आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो ये क्या है, ये इलेक्ट होके नहीं आए फिर भी मिनिस्टर बन गए। तो अब कैसे बने वो समझो। देखो, Prime Minister and all the ministers have to be member of parliament, वही बताया ना मैंने कि आपको लेजिस्लेटिव का पार्ट होना होगा तब आप Executive के पार्ट बनोगे, ठीक है। तो उस सेंस में Executive और लेजिस्लेटिव क्या है, आपस में, आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं। लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा ही आपको इलेक्ट होकर आना होगा। If someone becomes a minister और prime minister without being an MP, such a person has to get elected to parliament within 6 month. हाँ, ये इंटरेस्टिंग चीज है। क्या होता है कि जैसे एस जयशंकर को, अ, प्रधानमंत्री ने क्या किया, प्रधानमंत्री ने बोला कि आपको हम एक मिनिस्ट्री दे रहे हैं। कौन सी मिनिस्ट्री दे रहे हैं, ये आपका होमवर्क है, ठीक है, आपको एक मिनिस्ट्री दे दी हमने, ठीक। तो अब देखो थोड़ा हिंट दे देता हूँ, तो, अ, क्या बोल सकते हैं कि फॉरेन नेशन से, अ, कैसे डील करना है वाली मिनिस्ट्री आती है इनके अंडर में। तो अब क्या होता है कि जब Prime Minister ने इन्हें क्या कर दिया, मिनिस्टर तो बना दिया, लेकिन ये चुनाव तो लड़े नहीं थे। तो अगर ऐसे इंसान को क्या किया जाता है, मिनिस्टर बनाया जाता है, या फिर Prime Minister भी बनता अगर ऐसा इंसान, बिना इलेक्शन के भी Prime Minister बन सकते हो, समझ लो इस चीज को, अभी तक कोई हुआ नहीं है लेकिन बन सकते हैं। तो अब क्या होता है इस केस में आपको क्या करना होगा, इस केस में आपको uh, such a person has to get elected to parliament within 6 months। तो आने वाले 6 महीने के अंदर क्या करना होगा, आने वाले 6 महीने के अंदर आपको अपने आप को क्या करवाना होगा, Prime Minister की तरह या फिर मिनिस्टर की तरह आपको इलेक्ट करवाना होगा, ठीक है। तो या तो आप चुनाव लड़ो, ठीक है, जैसे मनमोहन जी की केस में क्या हुआ था, तो उन्हें राज्यसभा से, अ, वो जो थे तो वो राज्यसभा से एमपी थे, ठीक है। तो आप 6 महीने के अंदर अंदर अधिकतर यूजुअली यही होता है कि अब जैसे इन्हें क्या करा है, तो एस जयशंकर मिनिस्टर तो बना दिए गए लेकिन चुनाव तो जीते नहीं थे, तो अब चुनाव इन्हें लड़ना भी नहीं है, और तो इन्हें राज्यसभा से, गुजरात की राज्यसभा सीट जो एक खाली हुई थी, तो गुजरात की एक राज्यसभा सीट से एमपी बनवा दिया, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और वो फिर कहां पे आ गए, वो अगर आप देखोगे तो Council of Minister के ग्रुप में आ गए हैं। तो ये चीजें हो जाती है। आगे ना समझ में देखो, मैंने आपको Council of Minister का अपॉइंटमेंट बता दिया, नॉर्मली ऐसे होता है, लेकिन, अ, मतलब नॉर्मली क्या करते हैं, Prime Minister सेलेक्ट कर लेते हैं, और Prime Minister किसको सेलेक्ट करते हैं, तो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं उनको। लेकिन अगर कोई बना दिया गया जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है, इलेक्ट होकर नहीं आया, तो उससे भी बना सकते हैं आप मिनिस्टर, और उसे 6 महीने के अंदर अंदर क्या करना होता है, अपने आप को इलेक्ट करवाना होता है, सिंपल सी चीज, ठीक। अब आगे अगर देखते हैं तो the most important feature of parliamentary executive is that the executive is routinely under the control and supervision of legislature. समझना इस चीज को, ठीक है। Executive is routinely under the control and supervision of legislature. Legislature कौन होते हैं, तो जो लॉ बनाते हैं, लॉ बनाने वालों के कंट्रोल में रहते हैं। ये चीज आपने 10th class में पढ़ी थी, क्या पढ़ा था आपने, फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग में क्या पढ़ा था आपने, ध्यान है कुछ आपको, कि अलग-अलग ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट जो रहते हैं, ठीक है, तो उनके बीच में हॉरिजॉन्टल लेवल पे पावर डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है, ये आपने 10th class में पढ़ा था, रिकॉल कर लो। तो वो कैसे काम होता है वो यहां पे आप पढ़ोगे, ठीक है। ये क्या कह रहे हैं कि जो Executive है, जैसे Prime Minister और Council of Minister है, उन्हें कौन कंट्रोल में रखता है पता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उन्हें कंट्रोल में रखते हैं। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कंट्रोल में कैसे रख सकते हैं, तो वो सिस्टम होता है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का। मतलब अगर मैं Prime Minister हूं या फिर मैं Council of Minister हूं, मेरे अगेंस्ट में अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या होता है पहले बताया मैंने आपको chapter 1 में भी, ठीक है। तो अगर मेरे अगेंस्ट में non confidence, uh, uh, no confidence motion आ गया कि, uh, पार्लियामेंट में मेरे अंडर, पार्लियामेंट को मेरे ऊपर विश्वास नहीं है कि मैं सही तरह से काम नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है, मैंने अगर मान लो कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम किया है, तो अगर वो मेजोरिटी से पास हो जाता है मोशन, ठीक, पार्लियामेंट में अगर वो मोशन मेजोरिटी से पास हो जाता है तो मुझे रिजाइन करना पड़ेगा, और मुझे रिजाइन करना पड़ेगा मतलब पूरा का पूरा कैबिनेट, पूरे के पूरे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो सबको एक साथ रिजाइन करना पड़ेगा। तो वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कहलाती है, ठीक है। दी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है, are collectively responsible to the Lok Sabha. और लोकसभा को ही क्यों रिस्पॉन्सिबल ये भी समझना, क्योंकि लोकसभा में ही उन्हें चुन के आए हैं वो, दूसरे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठे हैं तो वो लोकसभा में ही बैठे हैं ना, तो इस सेंस में क्या है कि लोकसभा में उनकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, राज्यसभा में नहीं होती है। Clear? If a ministry loses confidence of Lok Sabha, अगर आपने लोकसभा में कॉन्फिडेंस खो दिया, then whole council of minister are obliged to resign. Why? तो वाई का आंसर ही आपका ये रहा, क्योंकि कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, ठीक है। जब आप कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बताती है, आर्टिकल 75 जो है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का, उसको उठा के देखोगे आप तो वो आपको कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की ही बात बताता है कि अगर एक इंसान के अगेंस्ट में भी नो कॉन्फिडेंस मोशन आया, एक मिनिस्टर के अगेंस्ट में भी, तो उसका मतलब क्या है कि पूरे के पूरे कैबिनेट में कमी है, ठीक है। तो सभी को कलेक्टिवली, और हाँ एक जो करेगा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल भी सब होंगे, ठीक है। तो आपने अधिकतर देखा होगा कि मान लो कोई गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया तो सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स को क्या करना पड़ेगा, उस डिसीजन के साथ में खड़े रहना पड़ेगा। अगर आप नहीं खड़े रह रहे हो तो आप रिजाइन दे दो। तो जैसे अगर आप देखोगे रिसेंटली क्या हुआ था, जो ऑर्डिनेंसेस आए हैं एग्रीकल्चर के ऊपर, तो वहां पे पंजाब से एक जो मिनिस्टर थी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, उन्होंने रिजाइन कर दिया। क्या नाम है उनका आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो उन्होंने रिजाइन क्यों करा पता है? क्योंकि वो उन ऑर्डिनेंसेस का सपोर्ट नहीं करती है। अब लेकिन कैबिनेट का डिसीजन है तो सबको एक साथ खड़ा रहना पड़ेगा, तो या तो आप खड़े रहो उसके साथ या फिर रिजाइन कर दो, ऐसा, ठीक है। खुद से रिजाइन करे तो रिजॉल्व नहीं होगा, चिंता मत करना, ठीक। तो वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात होती है यहां पे। Fine. Vote of no confidence even against a single minister leads to the resignation of entire council of minister, ठीक है। तो अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गया किसी एक स्पेसिफिक मिनिस्टर के अगेंस्ट में भी, तो पूरे के पूरे एंटायर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को क्या करना पड़ता है, रिजाइन करना पड़ता है। यहां तक चीजें समझ में आई है, ठीक है। तो ये था prime minister and council of ministers की कहानी पूरी जो मैंने आपको बताई है। देखो इसको पार्ट में डिवाइड करेंगे, क्यों? क्योंकि ये काफी बड़ा टॉपिक है ये। तो यहाँ पे हमने ये पढ़ लिया है। अब Next Video में हम size of council of minister की बात करेंगे कि आखिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कितने हो सकते हैं, ठीक है, कितने लोग होना चाहिए, क्या था पहले, क्या है अभी, तो पूरी कहानी आप Next Video में जानने को मिलेगी आपको। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.